हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपको ब्लाउज़ की 10 इंच की बाजू की cutting करना सिखाती हूँ। पहले मैंने ये फोल्ड करने का ब्लाउज़ के जो आगे फोल्ड करते हैं ना, ये मैंने उसका निशान लगा लिया है। ये मैंने एक इंच का लिया है, एक इंच का लिया है ये मैंने फोल्ड करने के लिए, जो आगे साइड से हम फोल्ड करते हैं बाजू को। ये मैंने दस इंच की बाजू ली है और आधा इंच हमें इसमें स्टिचिंग के लिए लेंगे। मैंने साढ़े दस इंच पे निशान लगाया है, देख सकते हो आप, मैंने साढ़े दस इंच पे दोनों तरफ से निशान लगा दिया है। अब हम इन निशानों को आपस में जोड़ देंगे। स्केल की सहायता से आप निशान लगाया करो, क्योंकि उससे सही से निशान लगते हैं और सीधी लाइन खिंचती है। आप देख सकते हो मैंने निशान सही से लगा दिया है। अब इसके बाद हम साढ़े तीन इंच का निशान लगाएँगे ऊपर की तरफ से, बाजू के ऊपर की तरफ से हम साढ़े तीन इंच का निशान लगाएँगे। साढ़े तीन इंच पे मैंने देखो डॉट कर दिया। इसके बाद हम इन दोनों निशानों को आपस में जोड़ लेंगे। अगर आप इस तरीके से काटोगे आपकी बाजू एकदम परफेक्ट कटेगी, ना तो कोई सलवट आएगी बाजू में और ना ही कोई झोल आएगा। इसके बाद हम इन दोनों निशानों के बीचों बीच एक और निशान लगा लगाएँगे और इसके बीचों बीच आएगा पौने दो इंच। पौने दो इंच पे मैं निशान लगा दूंगी। आप देख सकते हो मैंने डॉट कर दिया और इधर साइड भी हम ऐसे सेम डॉट लगाएंगे, क्योंकि दोनों तरफ से हम एक जैसी सेम ही मेजरमेंट करेंगे तो सेम सीधी लाइन खींचेगी। अब इन दोनों निशानों को भी हम आपस में जोड़ देंगे। आप स्केल से निशान लगाना, आपका अच्छा ब्लाउज़ कटेगा, क्योंकि हम अगर फीते से निशान लगाते तो लाइन अच्छी नहीं खिंचती है। देखो मैंने दोनों आपस में निशान जोड़ दिए हैं। अब इसके बाद हम हम ऊपर की तरफ से साढ़े तीन इंच लेंगे। साढ़े तीन इंच पे मैं निशान लगा दूंगी और इधर से भी साढ़े तीन इंच। हम तीनों लाइनों पे ऐसे ही साढ़े तीन तीन इंच पे डॉट डॉट कर देंगे और फिर उसके बाद इन निशानों को आपस में जोड़ देंगे। देखो सेम ऐसे करके आपस में जोड़ देना है इन निशानों को। फिर उसके बाद साढ़े तीन के बीचों बीच हम एक और निशान लगाएंगे। साढ़े तीन इंच के बीचों बीच एक और निशान लगेगा, जो कि आएगा पौने दो इंच।
पौने दो इंच मैंने निशान लगा दिया है। ऐसे करके डॉट, यहाँ भी हम डॉट लगा देंगे। तीनों लाइनों पे हमें डॉट लगानी है। आप ऐसे ही cutting करना, आपकी बाजू परफेक्ट आएगी एकदम। इन निशानों को भी हम आपस में जोड़ देंगे। आपस में ये निशान तीनों आपस में जोड़ दिए। अब इसके बाद फिर हम फिटिंग का निशान लगाएँगे। फिटिंग मैंने बाजू के लिए पाँच इंच और ऊपर से हम डेढ़ इंच ज़्यादा लेंगे, साढ़े छः इंच। इसमें भी ऐसे ही निशान लगा लेंगे, साढ़े छः छः इंच में तीनों तीनों लाइनों पे डॉट डॉट कर देंगे। सेम वो तीनों। और फिर इन निशानों को भी हम आपस में जोड़ लेंगे। ऐसे जोड़ लेना आपस में निशानों को और उससे उसको जोड़ लेंगे। फिर इसके बाद हम ब्लाउज़ की की जो हम सिलाई के लिए एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ते हैं, जिससे कि हम मोटे हो जाएँ, पतले हो जाएँ। मोटे होने के लिए थोड़ा सा हम कपड़ा छोड़ देते हैं, जिसके, जिससे कि हम आगे चल के हम इसको थोड़ा सा ढीला वीला कर लें। तो मैंने डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया है, डेढ़ इंच में हम निशान लगा देंगे। डेढ़ इंच निशान लग गया है। अब इसके बाद मैं ऊपर से निशान लगाऊँगी। <clears throat> ये हमारे सिलाई के लिए मैंने निशान लगा दिया है। और ऊपर से गुलाई देते हुए हमें निशान लगाना है। डॉट डॉट करके लगाना आप ऐसे धीरे धीरे गुलाई दे के। देखो मैं ऐसे करके निशान लगा रही हूँ, ऐसे डॉट डॉट करके ऐसे करके निशान लगाना है। फिर उसके बाद नीचे की तरफ हम ले आएँगे, ऐसे निशान लगा देंगे। देखो ऐसे करके निशान लगाना है हमें। फिर उसके बाद ये तो मैंने आगे की साइड जो बाजू आएगी उधर की साइड की मैंने निशान लगाया। अब जो पीछे की तरफ जो आएगा उसके लिए निशान हम ये लगाएँगे, इधर से थोड़ा छोड़ के और ऐसे करके ऐसे लगा देंगे निशान। सेम ऐसे आप काटोगे आपकी बाजू परफेक्ट आएगी। और ये जो पीछे वाला निशान है हमें हमेशा थोड़ा सा ज़्यादा लगाना चाहिए और आगे वाला थोड़ा सा कम। cutting भी हम पीछे वाले निशान की ही करेंगे, जो पीछे वाला निशान है ना उसकी न cutting करेंगे हम बाजू की, आगे की हम बाद में करते हैं cutting.
आप देख सकते हो मैं cutting कर रही हूँ। जहाँ से हमने निशान लगाया था उधर से ही cutting करनी है हमें। मैं पीछे वाले निशान से cutting कर रही हूँ। आपको भी पीछे वाले निशान से ही cutting करनी है, क्योंकि आगे वाले से अगर आप cutting कर दोगे तो आपकी बाजू ख़राब हो जाएगी, पीछे की तरह से खिंचेगी। ऐसे आइए कट के, आप देख सकते हो। अब हम पीछे की साइड की cutting करेंगे, ये आगे की तरफ की जो, ये आगे की तरफ से जो निशान लगाया था हम इसकी, इससे cutting करेंगे। ये हमारा हिस्सा जो आगे आएगा, आगे की तरफ बाजू में आगे की तरफ आएगा ये हिस्सा। देख सकते हो cutting करके ऐसे ही आइए।